ओम सिरी गनेशा नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 अपरेल बुद्वार के राशी फल्क के बारे में कि हाँ दिन सिंग राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए बुद्दवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज कुछ राजनितिक लोगों से मुलाकात आपकी लोग प्रियता को बढ़ाएगी साथ ही जन संपर्क का दाइरा भी विस्त डित करेगी संतान की तरफ से उनके करियर को लेकर आज कोई सुब समाचार आपको मिल सकता है आपका सिद्धान्तवादी दरश्टिकौन समाज और धार्मिक इस्थल में आपको सम्मान जनक उपादी प्रदान करवा सकता है साती धार्मिक और आध्यात्मिक गत्य वीदियों में आज आपका महत्पपून योगदान रहेगा प्रॉपर्टी संबंदित कोई रुका हुआ काम पूरे हुनी की आज संभाव ना है दोस्तो आज के दिन का समय आपको अच्छे बुरे की समझ दे रहा है साती भग्य और संतान संबंदित कामों में भी सुविधा प्रदान कर रहा है आपका विवेक और आदर्स वादी स्वभाव आपके लिए आज महत्पपून उपलब्दियां दिलाएगा दोस्तो आज ग्रह इस्तिती आपके लिए काफी संतोस जनक है जो लोग आपके खिलाफ थे आज वही आपके पक्ष में आएंगे और संबंदों में भी काफी सुदार आएगा सभी काम आज सांतिपूर तरीके से संपन होते हुए चले जाएंगे दोस्तो भावुकता की बजाए वेवारिक दस्टिकोन आपके कामों में सायक रहेगा आपकी सकारात्मक वे संतुलित सोच आपको आगे बढ़ने और अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में मदद करेगी दोस्तो घर में किसी धार्मिक उत्सव के आयोजन की भी आज योजना वनेगी आप दोबारा से अपने आपको तरो ताजा महसूस करेंगे साथ ही रुकी हुई बड़ी पेमेंट आज मिलने से आर्थिक इस्तिती में काफी हद तक सुधार आ जाएगा जिससे आपको काफी सुकून मिलेगा और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगरिव हो सकता है दोस्तो किसी भी प्रकार की उधारी से आज दूर रहें धनके लेंदेन संबंदी कारें करने से छल या धोके के आप सिकार हो सकते हैं कोई भी काम करने में जादा सोच विचार में समय ना लगाएं इस से समय आपके हाथ से निकल सकता है सामाजिक रिस्तो को मदूर बना कर रखना आवश्शक है कभी कभी कुछ नकार अत्मक पुरानी बातें दुबारा उठ सकती हैं जिसकी वज़े से आप अपने मनोवल में काफी हद तक कमी महसूस करेंगे अपने स्वयभाब को पोजेटिव बना कर रखें दोस्तो इस बात का भी आपको ध्यान देने की आवश्शकता है कि आपके सरल स्वयभाब का कुछ लोग नाजायज फायदा उठा सकते हैं जिससे आपकी मन इस्थिती कुछ विचलित हो सकती हैं दूसरों के मसले सुल जाने में आपके कई महत्वपून काम भी रुख सकते हैं दोस्तों किसी के साथ कोई वादा किया है तो अवश्य पूरा करें नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड सकती हैं और कुछ लाबदाएक मोके भी आपके हाथ से निकलने की आज संभावना हैं दोस्तों साथ साथ दिखावे की प्रवर्ती से भी आप दूर रहें इस समय धन संबंदी कुछ नुकसान दाएक इस्तितियां प्रतीत हो रही हैं इसलिए किसी भी प्रकार के निवेश को आज फिलाल टाल दें संपत्ति संबंदित विवाद के मामलों में भी ध्यान रखें कि भाईयों के साथ संबंद खराब ना हो बच्चों की गतिविदियों पर ध्यान रखने की अतियावशक हैं उनके कुछ गलत आदते या संगत उन्हें परिशानी में डाल सकती हैं उन्हें शकारात्मक कारों में व्यस्त करना अतियावशक हैं जो उनके भविश्य के लिए काफी लाबदाइक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो घर का माहौल अनुशासित और आज खुशन मा रहेगा प्रेम संबंदों में मर्यादा बना कर रखना आवशक हैं आपकी समस्याओं को सुल जाने में आपके जीवन साथी वे बच्चों का पूरा शयोग रहेगा जिससे आपका आत्म विश्वास काफी अच्छा बना हो रहेगा दोस्तो नजवी के जिस्तेदारों से मेल मिलाप और घूमने फिरने का आज प्रोग्राम बन सकता है जिससे घर परिवार में वातावरन खुशनमा और सुकत बना रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कार रहे इस्थल पर लिए गए ठोस निर्णे बहतरीन साबित होंगे और कामियाबी भी आपको अवश्य मिलेगी आज मार्केटिंग तथा पेमेंट कलेक्ट करने जैसे कारों में समय अधिक व्यतीत करें शेयर वे रिस्ग प्रवर्ती वाले कामों से दूर रहें आपके साथ छल या धूका धड़ी हो सकती है नोकरी में किसी प्रकार के इस्थान परिवर्तन या तबादले की भी आज इस्तितियां बन रही है कार्रे इस्थल पर किसी पडोसी के दुआरा लड़ाई जगडे जैसी इस्तिति बन रही है कुछ कानूनी या निवेस संबंदित जटिलताओं का भी आज आपको सामना करना पड़ सकता है वेवसाइक कार्रे प्रणाली में बदलाव लाना आपके लिए आवशक है जिससे और अधिक बहतर प्रणाम आपको हांसिल हो सके दोस्तों वेवसाइक प्रस्तिष्ठान में अनुबभी और परिवार के वरिष्ट जनू की अनुमती और सहमती से कार्रे करने से काफी समस्याइं आसानी से हल हो जाएंगी धन के लेन देन सम्मंदित कार्रे में अचानक से कोई लाबदाइक इस्तिती आज बनेगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबभ होगा दोस्तो कारे छित्र में जो आप बदलाव सम्मंदित योजनाएं बना रहे हैं उन सभी पर अमल करने का आज उचित समय नहीं है इस समय अपनी अधिक्तम उर्जा निवेस सम्मंदित कार्रों में लगाएं वर्तमान गति विदियों पर अपना ध्यान केंदित करें आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं अब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छ रहेगा परन्तु फिर भी दिन चर्या को वेवस्तित बना कर रखना आप के लिए अतियावशक है इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजाना योग करें, वैयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश हुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को बूंदी के लड़ू का भोग लगाएं और इसके बाद आप भगवान श्री गनेश जी के माथे पर लगे सिंदूर को निकाल कर अपने माथे पर तिलक लगाएं जो भी आपके जीवन में परेशाने चल लेगी हैं समस्त परेशाने हो कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके सभी कार्रें बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश्री गनेशा वस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद